बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज बनाऊंगी आलू के बहुत ही ज़बरदस्त से खस्ता से समोसे।
दे मैं करता हूँ यार अभी ये चीज़ तो करने दे।
घर की पट्टी से चलें रेसिपी की तरफ चलते हैं।
अच्छा। अच्छा जी होती है।
सबसे पहला meda लेंगे तीन कप, उसमें ऐड करेंगे वन टीस्पून नमक और black pepper half teaspoon, तीन टेबल स्पून कुकिंग ऑयल। हाथों की मदद से अच्छे से मिक्स कर लेंगे। फिर नॉर्मल रूम टेम्परेचर का पानी लेके इसकी एक फ़ाइन सी डो बना लेंगे। नॉर्मल, ना बहुत ज़्यादा नरम हो ना बहुत ज़्यादा सख्त। दूसरी तरफ काट रही हूँ मैं वेजिटेबल, जूलियन कटिंग या क्यूब जिस तरह मर्ज़ी काटनी है आपने, बारीक कटिंग में काट लें। एक जैसी प्याज, कैबेज और ग्रीन चिली। ग्रीन चिली ली है सात से आठ अदद, कैबेज का एक फूल, तीन से चार अदद मीडियम प्याज। डो को मैंने रेस्ट दिया था आधे घंटे के लिए। इसके बाद इसको फिर दोबारा ले आई हूँ बोर्ड पे, बेलने वाली जो मेरे पास स्लैब है उस पर। और एक जैसे मैंने अब इसको सेंटर से पीस करके एक जैसे पेड़े बना लिए हैं और उसकी फिर रोटियां बनाऊंगी। ये देखें तीन एक जैसे पेड़े बने हैं, इनकी एक दो तीन चार पाँच रोटियां बनेंगी। आलू बॉयल हो चुके हैं, आलू अब ठंडे होने के लिए रखे हैं। अब ये देखें एक एक पेड़ा लूँगी, ये छोटी छोटी रोटियां बेलूँगी पहले इसकी। जो बाज़ार में हमें पट्टियाँ मिलती हैं वो पट्टी घर में बनाएंगे। बहुत ही इजी, बहुत ही आसान सी रेसिपी, झटपट तैयार होने वाली। ये देखें एक जैसी तीन रोटियां बनाऊंगी। आप चार रोटियां भी ले सकते हैं, पांच भी, लेकिन मैं इजीली मुझे लगता है तीन का। इनको ग्रीस कर लूँगी पहले कुकिंग ऑयल से या सरसों का तेल से या वट जो भी आप कुकिंग ऑयल यूज़ करते हैं खाने के लिए। ब्रश की मदद से इनको अच्छे से ग्रीस कर लिया। अब इसके ऊपर डालेंगे meda या आटा, चक्की का आटा या जो भी है आपके पास जिससे आप रोटी बेलते हैं वो डालेंगे। ऊपर रखेंगे फिर दूसरी रोटी और उसको भी इसी तरह ऊपर आटा डालेंगे, छिड़केंगे इसे अच्छे, और तीसरी रोटी रख के बेल लेंगे। बेलेंगे एक जैसे एक बड़ी सी रोटी बना लेंगे, जो हम खाने में खाते हैं, रोटी खाते हैं उससे भी बड़ी। ये देख सकते हैं आप। इस तरह रोल बनाने से या समोसे बनाने से ना ही आपकी कोई डो वेस्ट होगी, ना ही साइड की पट्टियाँ उतरेंगी। एक द एक जगह जब पक जाए, एक साइड जब पक जाएगी तो दूसरी तरफ साथ ही पका लूँगी। इसके ऊपर जैसे रोटी के ऊपर आम फूल होते हैं, इसके ऊपर वो डालने नहीं, इसको बहुत ज़्यादा ओवर कुक नहीं करना कि रोटी सख्त हो जाती है फिर फट जाती है। ये देख सकते हैं आप, बहुत ही सॉफ्ट सी हमारी रोटी बन चुकी है। दोनों साइड इसकी अच्छे से सेक ली हैं। अब ये देखें आपके सामने इसकी कटिंग का भी आसान तरीका, डबल करूँगी फिर फोर दो तय लगा के फिर ये देख सकते हैं कटिंग कर लिया मैंने झटपट से। और बहुत ही फाइन नॉर्मल सी रोटियां आपके सामने ये पट्टी तैयार हो चुकी है रोटी की। अब इसी तरह बाकी मैं पेड़ों की भी कर लूँगी। आलू ठंडे होके बारीक बारीक क्यूब काट लिए हैं। अब जो मैंने कैबेज, प्याज, हरी मिर्च काटी थी वो इसमें मैंने ऐड कर ली हैं, आलू में डाल दी हैं। बीच में डालनी है सुरख दादर मिर्च वन टेबल स्पून, ये आपके टेस्ट के मुताबिक है, कम ज़्यादा कर सकते हैं। नमक डाला है वन एंड हाफ टेबल स्पून।
ये समोसे ज़रा स्पाइसी हों तो अच्छे लगते हैं। कुछ हरा धनिया डाला है, ये काफ़ी डाला है मैंने, तकरीबन एक प्याली जितना डाला है। चिकन पाउडर डाला है वन टीस्पून, चाट मसाला डाला है वन टेबल स्पून। खटाई के लिए इसके ऊपर मैं नींबू का रस डाल रही हूँ, तीन से चार अदद मीडियम नींबू लिए हैं। ये अगर अनारदाना है, आमचूर का पाउडर है, आप वो ऐड कर सकते हैं। बस इसको नॉर्मल हाथों से इसको मैं करूँगी, बहुत ज़्यादा पेस्ट नहीं बनाऊँगी, ऐसे देख सकते हैं। आलू ठंडे करके किए हैं मैंने, इसलिए मटेरियल बीच में मिक्स किया है कि ठंडे हो जाएं अच्छे से। गरम आलूओं का फ़ौरन नहीं किया। अब स्लैरी बनाऊंगी मैदे की, तीन से चार चम्मच लिया मैदा, इसमें पानी ऐड करके एक फ़ाइन स्लैरी बना लूँगी, जिससे हम Samosa Patti को बंद करेंगे। आप अंडा भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन ये सबसे आसान इजी सा तरीका है। आप पट्टी लिए, आप ये देख सकते हैं, शेप सबको बनानी आती होगी। इजी सी ये तिकोनी पट्टियाँ हमारी तैयार हैं। ये एक तरफ पहले फोल्ड करूँगी, फिर ऊपर दूसरी तरफ, फिर सेंटर में इसके वही जो मैदे की स्लैरी बनाई है वो करूँगी स्प्रेड या पेस्ट करके वन टेबल स्पून की मदद से ये इसमें डाल लूँगी जो हमने कोन बनाई है, और ऊपर से इसका मुंह बंद कर लेंगे। एक टेबल स्पून बहुत ही सही रहता है, ना कम ना ज़्यादा, एक जैसा। ये आप देख सकते हैं अभी समोसों की शेप, कोई पट्टी इसकी साइड की नहीं उतरी, ना कोई ज़ाया हुई है। इसी पट्टी के रोल भी बन जाते हैं। इसी पट्टी के ये हमने स्टार समोसे बनाए हैं, वर्की समोसे नहीं है ये, ये स्टार समोसे हैं। ये बहुत ही क्रिस्पी ज़बरदस्त से समोसे हमारे हमारे बन चुके हैं। हम कुछ फ्रीज़ करेंगे, कुछ आपको फ्राई करके बताएंगे। ये फ्रीज़र में भी एक माह तक बिल्कुल सही रहेंगे स्टोर, देख सकते हैं। ए वन से समोसे तैयार, ज़रूर ट्राई कीजिएगा आप।